इस वीडियो को देखने के बाद CSS Grid आप लोगों को आ जाएगी ये मेरा दावा नहीं गरेंटी है क्योंकि इस वीडियो में मैंने बहुती आसान तरीके से आप लोगों को CSS Grid समझाई हुई है और जो examples मैं यूज करूँगा न उनको देखकर आप लोग CSS Grid को चाकर भी नहीं होती है कैसे यूज करना कौन सी प्रॉपर्टी होती है क्या चीज आसान है क्या चीज मुश्किल लग सकती है लेकिन आपको आसान मना के दिखाऊंगा इस वीडियो को लाइक कर देना एंड नीचे कॉमेंट सेक्शन में सिग्मा बैचो भी ज़रूर लिग देना शलते हैं स्क्रीन में लेक्स रोल दे इंट्रो तो जो CSS ग्रेड होती है उसका इस्तिमाल किया जाता है कुछ ऐसे ले आउट्स को बनाने के लिए जो की आक्चुल में ग्रेड को रिजेंबल करते हैं लेट मी एक्स्प्लेइन मैं आपर एक जल्दी से वीस कोड को लूँगा और यहा तो एक इसको मैं नमबरिंग कर देता हूं वन टू थरी फॉर फई और इसको मैं प्रीवीव करूँगा और आप देखो यह यहां पर दिग गए कुछ स्टाइलिस डालूंगा यहां पर कुछ कंटेनर में डालूंगा कुछ आइटम में इसको सिंगुलर कर लेता हूं में डालूँगा border 2 pixel solid red और इसमें item में hide कर दूँगा 55 pixel और width कर दूँगा 55 pixel तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा तो yellow color का जो हमारा box है वो parent container है उसके अंदर हमारे पास 12345 ये सारे items आ चुके हैं थोड़ा visibility के लिए इसको black कर देता हूँ हाँ अच्छा लग रहा है तो अगर मैं इस container में लिखू display grid तो flexbox की तरह जैसे कि अगर मैं display flex करूँगा तो horizontally सारे items ले हो जाते हैं तो grid में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता आप देखो grid करने से एकदम वैसे के वैसे ही रहती है चीजे लेकिन अगर मैं यापर inspect करूँ तो मुझे मेरा browser इसको as a grid दिखाएगा तो यापर यी grid दिखा रहा है और मैंने grid पर click किया तो यह मुझे दिखा रहा है भाई देखो य आपकी grid है और यह इसमें जो है rows है columns इसमें नहीं है तो सबसे पहली property जो मैं grid की आप लोगो बताना चाहता हूँ वो है grid में आप define कर सकते होगी कितने columns हो कितने rows हो और कुछ properties ऐसी है जो कि आप item में लगा सकते हो तो मैं आपर लिख सकता हूँ grid template columns और मैं आपर लिख सकता हूँ कि भाई देखो मुझे 120 pixels का column चाहिए एक मुझे 100 pixels का column चाहिए that's about it मुझे सिर्फ यह दो columns चाहिए और आप यहाँ पर देखो जो मेरी grid होगी वो दो columns में बढ़ जाएगी एक column यहाँ पर है मेरे पास यह वाला मैं zoom करके दिखाता हूँ आपको एक column में मेरे पास य यह वाला और एक column है यह वाला आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैंने grid को toggle किया दो column में इसने डिवाइट कर दिया देखो एक तो यह वन है यह दूरी line है grid की यह तीसी line है grid की अब मैं इस grid के अंदर अब देखो special क्या हो देखो grid के बारे में इस grid के अंदर किसी भी item को क columns होंगे एक होगा 120 pixel का एक होगा 100 pixel का तो इसने 120 pixel और 100 pixel के columns जो है वो यहाँ पर बना दिये इससे पहले कि मैं visualize आप लोगों को करवा पाऊं सही से मैं आपको इसको यहाँ पर दिखाता हूँ आप लोग देखो यहाँ पर कि जो हमारी grid होती है वो कुछ इस तरह से बन गई है याँ कि मैंने कह दिया कि मेरी grid में 2 columns हों एक हो मेरा 100 pixels का एक है मेरा 120 pixels का और जो दूसरा column है वो है मेरा 100 pixels का ठीक है कुछ इस तरह से याँनि कि 1 120 pixel का हो गया और 100 pixel का हो गया ठीक है और यहाँ पर मैंने 100 pixel को बड़ा बना दिया but you got the point यारी कि ये 120 पिक्सल का एक हो गया और 100 पिक्सल का हो गया ठीक है मान लो ठीक है या फिर मैं इसको अगर मान लो 190 पिक्सल कर दूँ ठीक है तो दो कॉलम्स मैंने बना लिए 120 पिक्सल का ए 190 पिक्सल का कि भाई देखो जो मेरा ये आइटम है या नहीं कि ये जो आइटम है मैं इसमें प्रॉपर्टी कुछ इस तरह से डाल सकता हूँ कि इस item को place कर दो कुछ इस प्रकार से कि ये start हो यहाँ पर, end हो यहाँ पर इसका जो row-start हो, वह यहाँ पर हो row-end हो, यहाँ पर हो, column-start यहाँ पर हो, यहाँ पर हो तो यह इसके ओपर ऐसे आ जाएगा ठीक है तो इस तरह से grid में items को place किया जाता है कुल मिलाकर मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े और मैं आप लोग को और अच्छे से समझाओ इन सब चीजों को मैं कुछ चीज़े बताना चाहता हूँ आपको सबसे पहला concept है grid line का और grid cell का तो आपको पता होगा कि एक डबबा हमारी grid के अंदर एक cell कहलाता है तो एक डबबा जो होगा उमारा grid के अंदर वो एक cell कहलाएगा तो ये एक cell है ये वाला जो area है ये एक cell है ठीक है I hope कि आप लोग समझ गए कि grid cell क्या होता है ठीक है ये भी grid track है और अगर मैं ये वाली दो lines ले लूँ तो इन दोनों के बीच की जो space होगी पूरी grid में वो grid track कहलाता है और इसके बाद आता है मारे पास grid area जो कि होता है grid के अंदर कुछ भी area यानि कि मैं अगर दो lines ले लूँ horizontal और दो lines ले लूँ vertical उनके बीच की area को grid area कहते है तो ये है basic terminology grid की ठीक है I hope आप लोगो समझ में आ गया अब क्या होता है कि जब मैंने आपट grid template columns को set किया है या फिर मैंने grid template rows को set किया है ये distance चीम मुझे 10 pixel similarly मैं इस distance को भी जो है कह सकता हूँ grid template rows करके मैं कह सकता हूँ grid में मेरी 2 template rows हो या 3 template rows हो एक ये वाली row हो मेरी जो 25% हो एक ये वाली row हो और एक ये वाली row हो जो कि automatically जितनी भी height बची है वो ले ले ठीक है तब मैं क्या कर सकता हूँ कोई भी नया item मेरे पास आएगा तो मैं कह सकता हूँ कि भाई जो मेरे ये वाला item है उसको यहां पर रख दो इसके अंदर इस वाले cell के अंदर रख दो एक और item में ला सकता हूँ उसको भी मैं कह सकता हूँ कि यहीं रख दो और overlap हो जाएंगे items तो इस तरह से मैं कर सकता हूँ मैं कह सकता हूँ एक given item है उसको कुछ इस तरह से रख दो कि वो in cells में इस तरह से आजाए समझ दो आप लोग और मैं कह सकता हूँ एक और item हो जो कि यहाँ पर आ जाए और मैं कह सकता हूँ एक दूसरा item हो जो कि यहाँ पर आ जाए इतने सारे cells को span करता हुआ यह सब चीज़े कैसे करते हैं यह मैं आप लोगों बताऊंगा लेकिन इससे पहले एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको जो एक grid है जो कि आप अपनी screen पर देख रहे हो grid वो grid जो है उसमें number पड़े हो है देखो एक मेरी पहली line है एक मेरी दूसरी line है एक मेरी तीसरी है एक मेरी चौती है पांच भी है छटी line है ठीक है मैं ये जो हमारी vertical line से उसकी बात करो lines का number है ठीक है फिर horizontal lines का भी number होता है ये मेरी line number 1 है ये मेरी horizontal line number 2 है ये 3 है और ये 4 है मैं इसको ulti numbering भी दे सकता हूँ जैसे कि मैं आप पर जो 4 है वो automatically minus 1 हो जाती है जो ये वारी है ये automatically minus 2 हो जाती है ये कि पीछे से 2 number minus 3 मतलब पीछे से 3 number minus 4 मतलब पीछे से 4 number तो मैं minus 4 बोलू या 1 बोलू मैं इसी वाली line को जो है इसी वाली line की बात कर रहा हूँ ये क्यों जरूरी है मैं आपको बताँगा आगए आपको पता चलेगा कि इन lines को हमने number क्यों दिये grid में हम इन lines को नाम भी दे सकते हैं ये हमारी दूसरी line है ये हमारी तीसरी line है ये हमारी चौथी line है ठीक है तो मैं क्या कर सकता हूँ इसको नाम दे सकता हूँ row 1 start row 1 end third line last line इस तरह के नाम दे सकता हूँ इसको दे सकता हूँ first इस वाली line को दे सकता हूँ line 2 इसको मैंने first दिया था मुझे कोई भी अन्नोन आदमी दिखता है, जैसे मैं अधार बकार्ड वन वाने गया था एक बार तो अन्नोन आदमी मेंना था, मैंने उसका नाम जो है, विकरांत रख दिया, मैंने रख दिया, बस ठीक है, मेरे लिए करमी निटा है, यहां पर आप देख सकते हो, कि आप इस तरह से इन लाइन के नाम रख सकते हो, तो यह हमारा great template rows, great template columns, अब आप लोग आजाओ यहां पर computer screen में, तो यहां पर यहां पर यहां पड़िया, उसको लगाते हैं, तो मैंने great template rows, और मैं आपर कह सकता हूँ, 100 pixels, 100 pixels, 100 pixels, यानि कि मैं कह रहा हूँ, जो इसकी height होगी, वो 100 pixels, 100 pixels, 100 pixels होगी, और आप यहां पर देख सकते हो, कि अगर मैं आप लोग को यहां पर great activate करके दिखा हूँ, तो आप देखो यहां पर, यह होगा हमारा 120, यह 100, यह 100, और यह 100, ठ पड़े होगे, यह number बहुत काम के है, ठीक है, तो मैं नहीं यह कर दिया, अब मालो मैं चाहता हूँ, कि यह जो मेरा 4 number वाला item है, यह आजा यहीं पर जहां पर 1 है, ठीक है, तो मैं इस 4 number वाले item में class डालूँगा, item 4, ठीक है, और मैं इस item 4 में कुछ property डाल कर, इसका adjustment column property, मैं कह सकता हूँ, जो इसका grid row होना, वो 1 से start हो, और 2 तक जाए, और जो इसका column होना, वो 1 से start हो, और 2 तक जाए, अब आप लोग देखना, यह यहीं पर आ गया, जहां पर यह था, आप देख रहे हो, जो 4 वाला item है, वो वहीं पर आ गया, जहां पर मेरा, यह आला item था लेकिन अब एक बड़ी विचितर सी चीज होई, जो 1 वाला item है, इसने automatically push कर दिया इसको बाहर, तो मैं एक चीज कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ, मुझे item 1 में भी यहीं चीज चाहिए, तो मैं item 1 में भी बोल सकता हूँ, कि मुझे यहीं चीज चाहिए, और मैं यहां पर item 1 class यहां पर जैसे ही डालूँगा, आप देखो यहां पर overlapping देखने को मिल जाएगी, 1 भी वही है, 4 भी वही है, तो एक के उपर एक जो है यह आ गए, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, देख रहे हैं आप लोग, item 1 भी मेरा यही है, 4 भी यही है, तो overlap करके भी items को मेरी मर्ज grid में कई भी place कर सकता हूँ, ठीक है, तो यह हमारी grid है, जैसे मैं यह grid पे click करूँगा, यह देखो मुझे मेरी grid दिख रही है, ठीक है, और अब आप देखो यहां पर minus 2 यह सारे numbers जो है, वो लिख कर मेरे आ रहे हैं, I hope so far सबको clear हो गया, कि भाई सबसे पहले हमें display grid डालनी है, फिर इसके बाद हम लोगों को grid template columns और grid template rows डालनी है, इससे यह पता चलेगा कितने columns बनेंगे, कितने rows बनेंगे, items by default automatically place किये जाएंगे, लेकिन अगर आपने किसी भी item में यह कह दिया कि भाई, मुझे यह grid row number 1 से लेके row number 2 तक चाहिए, और यह column 1 से लेके 2 तक चाहिए, तो वो उसी corresponding row वाली line और column वाली line में अपने आपको set कर लेगा, ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग देखना कि मैंने लिखा ए grid row 1 slash 2, यानि कि 1 से start हो row और 2 तक जो है वो आए, यानि कि यहाँ पर जो मीरा, अगर मैं आप लोग को grid दिखाऊ उपनी, तो line number 1 पे आए और 2 यानि कि इस वाले यहां से लेके यहां तक जो है जगा मिले इसको, column में यहां से लेके यहां तक जगा मिले इसको, लेकिन मैं कुछ ऐसा भी कह सकता हूँ कि 1 से लेके 3 तक जगा मिले इसको, जिससे क्या होगा कि यह यह वाली space पूरी ले लेगा, ठीक है, मैं अगर आप ल लेकर 3 तक रहेगा column में तो इसने पूरा stretch कर लिए अपने आपको अभी देखो मैं item 1 दिखा रहा हूँ आपको 1 से लेकर 3 तक पूरे columns ले रहा है और ये 1 से लेकर 2 तक पूरे rows ले रहा है ठीक है तो जो मैं बोलूंगा grid row start और मैं grid row start को 1 कर देता और मैं grid row end को इसको 2 कर देता तो मैं अगर ये ना लिखकर ये भी लिखू ना तो भी और you can do ये same thing मतलब कि आप चाहें ये कर लो चाहें आप ये कर लो एक ही बात है ठीक है एक ही बात है तो कुछ इस तरह से अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो जो हमारा grid है वो बिल्कुल वैसे के वैसे ही दिख रहा है items वैसे के वैसे ही क्योंकि ये दो line है लिखने का और ये लिखने का एकदम एक ही मतलब है ये short hand होता है grid row same आप column के साथ भी कर सकते हो grid column start, grid column end ठीक है तो इस तरह से आप place कर सकते हो items को कहीं पे भी पूरी grid में अगर मैं चाहूँ जो 1 वाला item है वो पूरा span करे तो वो मैं कर सकता हूँ अगर मैं चाहूँ कि जो मैड़ा 3 वाला item है वो नीचे तक span करे मैं कर सकता हूँ number वगएरा भी मैं जो है space चाहिए फिर मैं कहा दूसरा यानि कि जो मेरी दूसरी वाली जो vertical line है उसका नाम मैंने दे दिया दूसरा जो कि मैं columns की बात कर रहा हूँ भी यहां पर और आपको अगर मैं दिखाऊँ तो यह जो है यहां पर यह मैंने जो one था उसका नाम इस वाली line का नाम रख दिया पहला जो second वाली vertical line है उसका नाम रख दिया दूसरा इसका नाम मैं तीसरा रख सकताँ हूँ ठीक है मेरी मर्जी अभ्या कि जो मेरा grid column है ना वो one से लेकर T तक जाए कहा तक जाए या फिर मैं कहे सकता हूं कि दूसरा से लेकर T तक झाए तो मैं कुछ इस तरह से कर सकता हूँ और अभी मैं आप लोग को दिखाऊ ना कर तो यह दूसरा से लेकर T तक जाएगा मैं डिखाता हूं आप लोगBut Infact मैं ने ज़ो है item 4 को कर दिया ऐसा दूसरा से लेकर T तक तो मैं item 4 पर अगर करूँगा तो यह दे को दूसरा से लेकर T तक जा रहा है यानि दूसरा से start हो रहा है और T तक जा रहा है दूसरा क्या था? दूसरा यह वाली line थी ठीक है? 100 pixel की space ले रहा था तो यह पहला से लेकर T तक जा रहा है और इसलिए क्या हुआ क्योंकि यह space ले रहा है पहला से लेकर पूरा T तक अगर इसकी width थटा दूँ तो दीखेगा आपको यह पहला से लेकर पूरा T तक space ले रहा है यह सब जो है secondary चीज़े होती है आप बस 120 पिक्सल करो 100 पिक्सल करो और इस तरह से column अगर declare करना चाहते हो तो करो वहना automatically column बन जाते है sorry rows बन जाती है automatically आपने अगर columns declare कर दी है सिर्फ तो कोई दिक्कत नी है सिर्फ rows declare कर दी है अगर मैं इसको सिर्फ ऐसे ही रहने दूँ तो क्या होगा तीन columns बन जाएंगे तीन rows बन जाएंगी क्यों कि मैंने rows declare करी है और ये तीन rows के बाद columns automatically बन जाएंगे तो इसने खुदी जो है automatically figure out कर लिया कि अगर ये तीन rows है दो column मुझे बनाने पड़ेंगे इन items के साब से तो एक चीज़ अगर आप set कर दो इन दोनों में से तो दूसरी चीज़ automatic हो जाती है इसके बाद किसी भी item में आप grid row, grid column करके set कर सकते हो उसको जहां मन चाहे overlap भी करवा सकते हो जैसे दिलचाय आप कर सकते हो ठीक है तो इतना ये grid लेकिन कुछ और चीज़ आपको बताता हूँ तो ये तो एक तरीका हो गया grid को इस्तेमाल करने का तो मैं एक तरह से कह सकता हूँ कि एक तरीका one है ठीक है अब एक और तरीका बताता हूँ इसको मैं grid 1 रख देता हूँ और क्यों ऐसा मैं कर रहा हूँ ऐसा कोई concept नहीं ग्रेड 1 ग्रेड 2 का लेकिन मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ आपको बताता हूँ क्यों कि आप लोग को समझ में आए कि ये दो तरीके क्या है grid में place करने के ठीक है तो अभी तक जो भी हमने पड़ा उसमें या तो हमने line के नाम दे दिया हमने का या यह first line है यह second line है यह third line है यह call for start है जो मैं नाम दे सकता हूँ मैंने हिंदी में भी दिया था पहला दूसरा तीसरा करके आपको दिखाया था या फिर हम इसको 1 इसको 2 इसको 3 ऐसे करके हम कह सकते हैं 1-3 कर दिया हमने तो इसका मतलब इतनी space तो मिली गए इसको फिर हमने कह दिया मालो यहाँ पर भी number डालता हूँ 1-2-3-4 फिर हमने कह दिया 3-4 हमने जो rows थी उसमें 1-3 लिख दिया तो इसका मतलब यह हो गया कि automatically यह वाला area इसको मिल गया ठीक है किसी भी item को ठीक है अब जो दूसा तरीका मैं आप लोगो बताने जा रहा हूँ वो है किस तरह से आप लोग name करके रख सकते हो items को तो यह थी हो जी तो हमने देखी लिया grid column row कर लो इस तरह सा item को place कर लो अब एक और तरीका जो मैंने कहा कि grid 2 दूसा तरीका क्या है कि आप क्या करो area का नाम दे दो आप यानि कि क्या करो कि कि किसी भी एक container को display grid दो पहले ठीक है क्या करोगे सबसे पहले display grid दोगे फिर आप कहोगे कि यह जो grid है इसमें यह वाले area का नाम है navigation bar क्या है यह वाले area का नाम navigation bar यह है navigation bar मेरा यह है मेरा main content यह क्या है मेरा यह है मेरा empty यह है मेरा side bar यह है मेरा footer ठीक है मैंने इसको bar दिया कैसे बाटूँगा मैं इसका syntax होता है आप कुछ इस तरह से कह सकते हो content है, यह empty है, यह sidebar है, यह, यह, यह footer है, ठीक है, अब मैं इन नामों का इस्तिमाल करके place कर सकता हूं items को, तो वो देखो कैसे करते हैं, उसको करने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो मेरा grid 2 था, इसमें मैं display grid तो रखूंगा, लेकिन यह सारा जो syntax मैंने लिखा है, वो हटा दूँगा, item 4 में जो लिखा है, और item 1 में लिखा है, और अब मैं syntax जो इस्तिमाल करने वाला हूं, वो grid area वाला syntax है, तो पहले तो मैंने क्या लिखा था, grid template rows, अब मैं आपर लिखूंगा, grid template areas, और मैं कहूंगा, यार देखो, ज nav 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 के बाद जो मेरा दूसरा यह है, वो क्या बने, वो बने site, और फिर एक और बने, मालोक col नाम से, या फिर मैं काम कहता हूं, article, यह मैंने नाम रखे हैं, ठीक है, यह मैंने नाम रखे हैं, cells के, अब देखो, आप लोग यहां पर, कि जो मेरी grid बनेगी, मैं एक बार इसको item 1 है ना, उसमें grid area जो है, वो है nav, ठीक है, वो nav है, grid area nav है, तो अब आप देखो, यहां पर क्या हुआ, मैंने का, और मैंने इसकी ज़रा width ठटा देता हूं, ताकि आप लोगो पता चले कि यार, यह कितनी width ले रहा है, अब देखो, मैंने जो मेरा 1 था, वो यहां पर आगय जो मेरा item 2 होगा, मैं जरा इसको जरा arrange कर लेता हूं, यार, सई से लिख लेता हूं, यार, देखो, आप लोगो को ना, सई से देना है code, तो मैं इसको जरा उपर ले आता हूं, item 1 को, फिर इसको मैं करूँग, item 2, फिर 3, फिर 4, ठीक है, और आप यहां पर देखो, grid area मैंने क कर दूँगा, article, office के बाद जो अगला item है, उसका grid area मानलो, मैं करना चाहता हूं, footer, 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 यानि कि यह पूरा नीचे वाला footer है, तो मैं कहा दूँगा, कि जो item 4 हो footer है, ठीक है, grid area footer, ठीक है, आप देखो, मैंने grid area footer लिख दिया, तो यहां पर अगर मैं भी आप ल background color, कुछ और हलका सा, यह कर दूँ मानलो, नहीं हाली तो कर चुका हूं मैं, मानलो मैं beach कर दूँगा, इसका background color, इसका background color मैं कर दूँगा, लेटर से azure, तो आप देखो, कि यह यहां पर आया, ठीक है, फिर इसके बाद मैंने, इसका item 2 का क्या मैंने नहीं लिखा, item 2 मैंने डाली नहीं class, item 2 class डालनी पड़ेगी, item 3 class भी डालनी पड़ेगी, item 4 यहां पर आ गया, और item 5 भी डाल देता हूं, तो यह items आ गया सारे, अब देखो, यह मेरा item 1 आ गया, फिर मेरा item 2 आ गया, फिर 3 मेरा item 3 आ गया मेरा, चुकि मैंने यहां पर लिखा था कि जो दो columns होंगे अगर में grid activate करूँ तो आपको दिख रही होगे भी grid, nav, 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 first item ने nav ले लिया, इसके बाद क्या था, article था जो भी नाम मैंने दिया था, second ने वो ले लिया, फिर यहां पर दोनों same लिखे थे मैंने, side side लिखा था, पता नहीं article, article लिखा था, क्या लिखा था, मैंने दोनों क पूरी space ले ली नीचे वाली है, ठीक है, fifth वाला item बचा, तो उसके पास कोई चारा नहीं है, उसने अगली वाली जो हमारी row थी वो पकड़ ली, ठीक है, उसने अगली वाली row पकड़ ले, उसने का भाई, मेरी यही जगा बची है, कुछ कर भी नहीं सकते, अगर अब मैं zit प्याड़ के यह कह दूँगी, five जो है, वो भी आ जाए कहाँ पर, header में, मालो मैं कुछ ऐसा कर दूँँ, ठीक है, मैं को वो भी उपर आ जाए, मैं चाहता हूँ कि five को उठा के मैं यह overlap कराना चाहता हूँ, तो मैं use कर सकता हूँ, इसका in conjunction with, मैं आपको दिखाता हूँ यह पर यह complex वाला use case भी दिखाता हूँ आपको, मैं कह सकता हूँ, item five, अगर मैं इसका grade area nav कर दूँ, तो आप लोग यहाँ पर देखो, यह navigation बार पर आ गया, यह भी वहीं पर आ गया, यह भी वहाँ पर है nav में, यह भी आ गया nav में, तो overlap करा सकते हूँ, items को, जितने भी मंच है, तो यह भी आप लोग कर सकते हो, तो CSS grid में कुल मिलाकर इतना ही है, मेरे साब से इससे जादा CSS grid में आप लोगो को सीखने की जरूरत अगर पड़ भी गई, तो जादा नहीं पड़ेगी, बस एक unit के बारे में बात करूँगा, जो कि बहुत important है, और वो है FR unit, इसको जाए, viewport का, अब मैं कह सकता हूँ कि यार, इसके अगर तीन टुकड़े किये जाए, width के, तो 1fr, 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 तो इसका क्या मतलब होता है, मैं इस हिसाब से columns बनाना चाता हूँ, मालो मैं कुछ ऐसा करना चाता हूँ, मैं कहना चाता हूँ, कि बाई देखो, जो मेरे grid template columns है, मेरे, वो 1fr, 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 1fr कर दो, fr एक unit होती है, जो कि specifically grid में इस्तेमाल की जाती है, और fr का मतलब यह होता है, कि पूरे, जो भी available width है, उसका one fraction, one fraction, one fraction, नहीं कि तीन बार लिख दिया कर तो यह one third, one third, one third हो गया, ठीक है, अगर यह चार बार लिखा होता तो यह one fourth, one fourth, one fourth होता ह जो इसको, तीन बार अगर मैंने 1fr लिख दिया, अगर मैं कहता हूँ, 1fr, two hour ज़र यह दिखाता हूँ पहले आपको, यह दिखाता हूँ ज़र आपको पहले इस चरह से grid activate करके, देखो, onefr और इसकी width में ज़र खटाता हूँ, width में ज़र खटाता हूँ, ताकि आपको पता ले कितनी विट ले रहा है तो यह देखो 1fr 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 मैंने कर दिया अब यह 5 और 4 इदर क्यों आ रहा है यह मैं देख लेता हूँ 5 और 4 इदर क्यों आ रहा है क्योंकि मैंने आपर कुछ classes डाली हूँ जिनको मैं comment out करूँगा फिलाल के लिए इसको भी comment out कर देता हूँ इसको भी comment out कर देता हूँ आप लोग concept दो समझी गए हो ठीक है तो यह देखो अभी यहाँ पर 1fr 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 तीन columns बन गए अगर मैं इसको 1fr 2fr 1fr कर दूँ और मैं ऐसे कर दू 1fr 2fr 1fr तो यह इस हिसाब से ले लेगा अपनी width कि यह जो वाला cell होगा न यह second वाला column होगा यह दुगना width का होगा 1fr 2fr 1fr दिखर आपको यानि कि 2fr 1fr से double है ठीक है इस हिसाब से यह set कर देगा तो आप ऐसे कर सकते हो तो यह fr units का इस्तेमाल है आप इसको column की जगा row पर भी use कर सकते हो यह आपकी totally मर्जी होगी फिर इसके बाद एक और property जो मैं आप लोगो बताना चाहता हूँ वो है gap तो आप gap कर सकते हो 34 pixels अगर मैंने gap किया तो इसमें gap आ जाएगा 34 pixels का row gap और column gap आप अलग-अलग set कर सकते हो कुछ इस हिसाब से row gap करोगे मालो row gap मैं चाहता हूँ 10 pixels लेकिन column gap मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ 44 pixels तो column gap जादा हो जाएगा row gap कम हो जाएगा तो मैं इस तरह से कर सकते हो आप देखो यहाँ पर row gap और column gap अलग-अलग हो गए बने column gap यहाँ पर जादा लिया है तो gap से items के बीच में gap आजाएगा padding use मत करना flexbox में यहाँ फिर grid में gap use करना फिर gap use करने का एक और फाइदा यह भी होता है कि यहाँ पर आपको नहीं मिलती है padding वगरा ठीक है यहाँ पर आप लोग को spacing नहीं मिलती है तो यह फाइदा होता है अब इसके बाद grid का एक और आपको बताता हूँ यहाँ पर important काम और वो है कर आप items को justify align करना चाते हो जिसके लिए मैं दुबारा से width को डाल दूँगा मैं यहाँ से width अटा आई थी मैं width को दुबारा से कर दूँगा 55 pixels ठीक है तो आप देखो यह सारे items कुछ इस प्रकार से जो है आ गए अब मैं चाहता हूँ कि grid में center हो जाए सबके सब तो मैं आपर क्या कर सकता हूँ justify items center तो देखो जैसे ही मैंने justify item center लिखा इसके अंदर का item center हो गए अपने अपने cell में फिर मैं यह आपर लिख सकता हूँ align items center अब देखो items इसके center इसले नहीं होई क्योंकि मैंने यह आपर height नहीं दे रही है कुछ भी ठीक है अगर मैं height दे दूँ अगर मैं आपर height दे दू container को तो मेरा container है इसको माल लो मैंने height दे दी है मैं इसको तोड़ा ऐसे करूँ तोड़ी बड़ा देता हूँ 100vh को और अगर मैं यहाँ पर align items को देखो center करूँ तो यह align items जो है center में align हो जारे है सारे items अपने अपने cell के ठीक है तो इसको 100vh कर देता हूँ यह आप लोग को पता चले जो यह height है हमारी 100vh हो गई और जो justify items था एक center एक align items था center तो यह जो align items है वो center हो जाएंगे अगर मैं ऐसे करूँ तो अब अगर आप चाते हो कि center में align ना हो कि इधर उधर हो तो इसकी properties आप देख लो है आप एक तो है है हमारे पास flex start तो आप उसे साप से कर सकते हो ठीक है और यह सारी properties आप try करो end करोगे तो end में आ जाएगा left करोगे sorry अब start करोगे तो start में आएगा और stretch करोगे तो यह stretch हो जाता है अगर इसके अंदर के जो यह default होती है setting वैसे अगर इसमें height width नहीं लगी हो यह तो यह सारे जो है आप लोग use कर सकते हो end center और start का इस्तिमाल करें वैसे flex end भी लग जाती है बट flex end use ना करें end ही use करें ठीक है so I hope कि यह चीज आप लोगो समझ में आ गए किस तरह से काम करती है अब individual item पर भी लगा सकते है इस property को देखो मैंने आपर क्या किया हुआ है मालो मैं सिर्फ इसको center करना चाता हूँ item 2 को या फिर अगर मैं चाता हूँ align self करना इस item पर start तो यह देखो सिर्फ यह item start में आ गया ठीक है cell के अंदर लग रही है property यानि कि अगर मैं कह रहा हूँ start end वो यह वाला जो box दिख रहा है आपको ओपर देखो ओपर box दिख रहा है जिसके अंदर two है उस box के विदिन लग रही है 1fr को तो 1fr को यह repeat करतेगा चार बार तो यहां पर चार columns बन जाएंगे एक दो तीन चार जैसे कि देखा आपने ठीक है आयोब यह clear होगे आप लोगों को इसके बाद एक min max भी property होती है अगर मैं चाहता हूँ कि minimum जो है वो 100 pixels रहे जो width होगी मेरी cell की यानिकी जो मेरे column की width होगी और maximum जाए 1fr ठीक है तो आप देखो इसका मतलब यह हुआ कि जो minimum है वो जाएगा 100 और maximum ही चला जाएगा कितना maximum चला जाएगा 1fr जो की calculate होगा इस width को 4 टुपड़ों में divide करके 1fr की कितनी width आती है तो depend करेगा इस पे न कि कितनी बार 1fr लिखा हुआ है तो उसे साब से width आ जाएगी और width आ जाएगी तो minimum यानि कि minimum यह इतनी तो रखेगा ही रखेगा और उसके बाद maximum यह कितनी करेगा मैं आपको बता हूँगा कि content हम लोग कभी यूज करेंगे मैंने आपर black color का border दिया है grid में आप यहाँ पर देखो grid container में black color का मैंने border दिया है और इसके बाद मैंने आपर 1fr यूज किया है but what if मैं इसमें सिर्फ से 40 pixels यूज करूँ ठीक है मैं तरा एक काम करता हूँ कि इसको 1fr करके comment out करता हूँ ताकि आप लोगों को जो है इसका code मिल जाए और मैं आपर या करूँगा 40 pixels कर दूँगा तो जब मैं आपर 40 pixels कर रहा हूँ न तो यहाँ पर मैंने कह दिया कि मेरा जो column है उसकी width 40 pixels हो जाए ठीक है और यह min max पगर हटा देता हूँ मैं कहरा हूँ कि 40 pixels 40 40 pixels 4 बार ठीक है, 4 बार 40 px मैंना कर दो और अब देखो यह जो ग्रीड यह निकल गई बाहर क्यों निकल गई बहार आपको दिखाता हूं आप देखो यहां पर यहां पर जो मेरा container हूँ he यहां पर मेरा container बढ़ा है और items मैं कम जगह ले रहे हैं यानि की container के within अगर मैं align करना चाहता हूँ items को यहीं पूरी grid को items को भी नहीं पूरी grid को अगर मैं container के within align करना चाहता हूँ तब मैं justify content का इस्तिमाल करूँगा center करूँगा तो पूरी grid center अगर end करूँगा तो पूरी grid end में और अगर start करूँगा जो कि default होता है तो पूरी grid start में ठीक है ये तभी लागू होगा justify content और align content जब जो हमारा container है grid container वो बढ़ा है और जो grid है वो हमारी container के अंदर बहुत छोटी सी है ठीक है और same चीज जो है vertically भी मैं दे सकता हूँ अब आप देखो यहाँ पर मैंने जो यह items है कुछ प्रकार से दिये कि इनकी जो width वो ऐसी है अगर इनकी height ऐसी लेता हूँ एक बार कि कितनी rows बन रही है मैंने लो दो rows चाता हूँ मैं तो repeat करूँगा दो बार मैं कहूँगा बाई दो rows देतो मुझे और अब आप देखो यहाँ पर कि जो आपकी grid है वो height जो container का है वो जादा है grade की height कम है तो आप लगा सकते हो भी यहाँ पर align content और align content center करने से center में आ जाएगा end करने से end में आ जाएगा तो यह जो है आप कर सकते हो अगर आप cell के within करना चाते हो तो आप items का इस्तेमाल करते हो ठीक है justify items align items यह cell के अंदर इस्तेमाल होंगे और अगर आपका container बड़ा है grid छोटी है तब आप क्या करोगे align content justify content का परियोग करोगे I hope कि यह आप लोग को समझ में आ गया and I hope कि आप लोग को CSS grid समझ में आ गई फिर एक place content और place items होता है मैं आपको दिखाता हूँ अगर मैं आपर कह दूँ container में कि place content place content center तो justify content भी center हो जाएगा align content भी center हो जाएगा ठीक है तो place content इस विज़ आप से काम करता है I hope कि यह आप सबको clear हो गया है और आप लोग को समझ में आ गया है sigma web development course को अगर access नहीं किया है भी तक तो उसको access कर लेना जरूर से यह click करके करना bookmark यह click करके करना save और code वगेरा में आप लोग के लिए अपडेट करी दूँगा अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस thank you so much guys for watching this video and I will see you next time झाल